हेलो my dear friends, नमस्कार। Welcome to online GYAN BY ANAND। तो फ्रेंड्स, आज का समाचार है हमारा उत्तराखण्ड पुलिस कांस्टेबल भर्ती से संबंधित। जैसा कि दोस्तों हमारे चैनल के माध्यम से आपको उत्तराखण्ड पुलिस कांस्टेबल की पल पल की अपडेट दी जाती है, चाहे किसी भी माध्यम से कोई भी न्यूज आए। तो आज का जो न्यूज है हमारे उत्तराखण्ड पुलिस कांस्टेबल की बहुत ही खास है दोस्तों। इसमें हम आपको बताएंगे कि इस जो परिवर्तन एक पत्रिका है दोस्तों उत्तराखण्ड में निकाली जाती है, उसकी आज एक एक्सक्लूसिव रिपोर्ट आई है जिसमें कहा गया है कि उत्तराखण्ड में अब पुलिस की भर्ती नहीं होगी। क्यों नहीं होगी, इसमें यह भी कहा गया है कि उत्तराखण्ड में अभी पुलिस भर्ती कांस्टेबल के कोई भी पद खाली नहीं है। तो आज हम इस वीडियो में दोस्तों आपको पूरा का पूरा समझाने का और पढ़कर आपको समझाने का बताने का पूरा प्रयास करेंगे। तो आपसे एक विनम्र विनती है दोस्तों कि आपको वीडियो को पूरा का पूरा देखना है दोस्तों और आपको समझना है, एक एक चीज़ पूरी गहराई से देखनी है। तो दोस्तों हम आपको बता देते हैं, उत्तराखण्ड सरकार ने हम शिक्षित बेरोजगारों के खिलाफ एक छल किया है उत्तराखण्ड पुलिस भर्ती से संबंधित, क्योंकि उत्तराखण्ड में अभी एक आरटीआई के द्वारा मांगा गया कि उत्तराखण्ड में पुलिस भर्ती के कितने पद खाली हैं। तो वहां से जब आरटीआई का जवाब आया 19 जून को, तो कहा यह गया कि कोई भी पद उत्तराखण्ड पुलिस कांस्टेबल के पद अभी खाली नहीं है। तो क्यों उत्तराखण्ड सरकार बार-बार हम युवाओं को यह कह रहे हैं कि 1700 पद उत्तराखण्ड में खाली हैं और कुंभ मेले से पहले 1700 पदों पर भर्ती होगी। तो उत्तराखण्ड सरकार का यह छल दोस्तों हम युवाओं पर भारी पड़ रहा है और आज हम इस वीडियो में पूरा आपको बताने का प्रयास करेंगे। तो जानते हैं परिवर्तन पत्रिका की रिपोर्ट को, पूरी एक्सक्लूसिव रिपोर्ट है दोस्तों, आपको बने रहना है वीडियो के अंत तक, एक एक चीज़ आपको समझ आ जानी चाहिए। तो एक्सक्लूसिव रिपोर्ट है, पुलिस भर्ती की तैयारी कर रहे बेरोजगारों को फिर दिया सरकार ने बड़ा झटका। तो उत्तराखण्ड सरकार ने दोस्तों झटके पे झटका इस पुलिस भर्ती पर दे दिया है हम लोगों को। अब जानते हैं इस रिपोर्ट को पूरी की पूरी। तो आज की न्यूज़ है दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो पढ़ते हैं इस रिपोर्ट को और जानने का प्रयास करते हैं। तो पुलिस भर्ती की तैयारी कर रहे बेरोजगारों को फिर दिया सरकार ने बड़ा झटका। आरटीआई से मिली जानकारी में हुआ खुलासा। कुछ माह पहले मुख्यमंत्री ने 700 पदों पर भर्ती के लिए शासनादेश जारी किया था। तो उत्तराखण्ड के मुख्यमंत्री माननीय त्रिवेंद्र सिंह रावत जी का कहना है कि मार्च 2021 से पहले उत्तराखण्ड पुलिस कांस्टेबलों के 700 पदों पर भर्ती होगी। तो दोस्तों जून गुजर गया, जून जुलाई 2020 आने को तैयार है, तो अभी तक कोई भी भर्ती से संबंधित न्यूज नहीं आई है। हालांकि यह कहा जा रहा है कि पुलिस की भर्ती अब नहीं होने वाली है। तो इसमें जो अड़ंगा, बहुत सी अड़ंगा आ रही हैं दोस्तों, तो इसको जानते हैं इस पूरी न्यूज़ को, फिर नीचे नीचे पढ़ते हैं।
तो रिपोर्ट है दोस्तों देहरादून से ये। उत्तराखंड में बेरोजगारी की दर माइनस वन परसेंट का ढोंग करने वाले मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र रावत ने एक बार फिर प्रदेश के बेरोजगारों को बड़ा झटका दिया है। इस बार यह झटका पुलिस कांस्टेबल भर्ती की तैयारी कर रहे शिक्षित बेरोजगारों को लगा है। आपको याद होगा कि कुछ माह पहले मुखिया त्रिवेंद्र रावत ने बयान दिया था कि आगामी कुंभ को देखते हुए प्रदेश में जल्द सत्रह सौ पदों पर पुलिस भर्ती प्रक्रिया शुरू की जाएगी। इन पदों पर चौदह सौ पुलिस कांस्टेबल और तीन सौ पदों पर फायर ब्रिगेड की भर्ती होनी थी। तो मुख्यमंत्री के इस बयान के बाद पुलिस भर्ती की तैयारी कर रहे प्रदेश के हजारों बेरोजगारों में एक आस जगी और वह दिन रात कर खून पसीने की से अपनी तैयारी करने लगे। खून पसीने से कह सकते हो दोस्तों, हार्ड वर्क करने लगे वो पुलिस भर्ती के लिए। तो उत्तराखंड सरकार ने दोस्तों इसका अंजाम क्या दिया आप जानते हैं। तो आरटीआई से मिली जानकारी में क्या हुआ खुलासा, इसको देखो, बहुत ही महत्वपूर्ण न्यूज़ है दोस्तों उत्तराखंड पुलिस भर्ती से संबंधित। तो आरटीआई से मिली जानकारी में यह खुलासा हुआ कि अब इन पदों पर भर्ती की तैयारी कर रहे बेरोजगारों के लिए एक बुरी खबर है। आरटीआई एक्टिव एक्टिविस्ट राम कांडवाल के द्वारा मांगी गई एक सूचना में इस बात का खुलासा हुआ है कि कंडवाल द्वारा सूचना के अधिकार अधिनियम के तहत सूचना मांगी गई कि प्रदेश के पुलिस विभाग में कुल कितने कांस्टेबल पद रिक्त हैं जिन पर भर्ती होनी है। तो इसका जवाब 19 जून को आया। जवाब में कहा गया कि उत्तराखंड पुलिस में कांस्टेबल के अभी कोई भी पद रिक्त नहीं है। तो क्यों दोस्तों उत्तराखंड सरकार बार बार यह छल हम शिक्षित बेरोजगारों पर कर रही है कि सत सौ पदों पर कुंभ मेले से पहले भर्ती होगी? इसका जवाब उत्तराखंड सरकार को देना चाहिए दोस्तों। आप भी हमें कमेंट पर ज़रूर इसका उत्तर दें कि आपकी क्या राय है इसमें। तो पुलिस में कांस्टेबल पद के लिए कोई भी पद रिक्त नहीं है। आरटीआई के जवाब में मिली सूचना के मुताबिक प्रदेश में एक भी कांस्टेबल पद रिक्त ही नहीं है। तो दोस्तों अब जानते हैं इस पूरी न्यूज़ को आगे आगे पढ़कर। बेरोजगारों को झूठा आश्वासन दिया प्रदेश सरकार ने। तो जहां एक और प्रदेश सरकार इस वर्ष को स्वयं प्रभु घोषित रोजगार वर्ष के रूप में मना रही है और अपनी पीठ खुद थपथपा रही है, वहीं दूसरी ओर विगत छः वर्षों से पुलिस भर्ती प्रक्रिया शुरू नहीं करवा सकी। तो अब जब पुलिस विभाग में कांस्टेबल का कोई भी पद रिक्त नहीं है तो माननीय मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत जी किस आधार पर प्रदेश के बेरोजगारों को झूठा आश्वासन दिया जा रहा है? तो जल्द पुलिस भर्ती प्रक्रिया शुरू की जाएगी, यह कहना है मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत जी का। तो यह युवा विगत कई वर्षों से पुलिस भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, ऐसे में प्रदेश का युवा खुद को ठगा सा महसूस कर रहा है। तो दोस्तों इसका जवाब हम मुख्यमंत्री जी से मांगने का प्रयास करेंगे कि आप इसका ज़रूर जवाब दें दोस्तों, क्यों आपके द्वारा इस तरह का हमारे साथ छल किया गया। तो ओवर एज हो चुके हैं हजारों अभ्यर्थी। तो उत्तराखंड पुलिस की भर्ती 2014 के बाद से अब तक नहीं आई है। भर्ती की तैयारी कर रहे युवा ऐसे भी हैं।
तो ओवर एज हो चुके हैं दोस्तों बहुत से युवा साथी हमारे, क्योंकि 2014 के बाद कोई भी भर्ती उत्तराखंड में नहीं आई है। तो उत्तराखंड पुलिस की भर्ती साल 2014 के बाद अब तक नहीं आई है। तो भर्ती की तैयारी कर रहे कई युवा ऐसे भी हैं जिनकी उम्र 22 पार कर चुकी है और वह अब भर्ती में शामिल नहीं हो सकते। आपको अवगत कराएं दोस्तों, उत्तराखंड पुलिस भर्ती के लिए आपकी जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको ट्वेल्थ पास होना चाहिए और आपकी एज 18 से 22 साल होनी चाहिए। और बेस्ट वीडियो तो ऐसे में छः साल बीत चुके हैं, कई युवा हैं जो लगातार तैयारी कर रहे थे, जो 22 की उम्र पार कर चुके हैं, अब उनकी उम्र जा चुकी है। तो इसके साथ ही कई युवा ऐसे भी हैं जो उत्तराखंड पुलिस भर्ती में सम्मिलित होना चाहते हैं, वो भी लगातार तैयारी कर रहे हैं, लेकिन भर्ती आने से अभी युवाओं को निराशा है क्योंकि भर्ती का कोई नामो निशान नहीं है और अब वह सब भर्ती का लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं। इसके साथ ही मुख्यमंत्री समेत मंत्रियों ने 2021 में आयोजित होने वाले कुंभ को लेकर भी भर्ती कहे भर्ती होने की बात कही थी। जिन युवाओं की उम्र जा रही चुकी थी चुकी है, क्या सरकार उनके बारे में कुछ सोचेगी? तो सवालों के घेरे में हमारा कुंभ मेला भी आ गया है दोस्तों। अगले वर्ष यानी मार्च 2021 में हरिद्वार में कुंभ का आयोजन किया जा रहा है, जिसके मद्देनज़र पुलिस बल की कमी चलते प्रदेश में सात सौ पुलिस पर कांस्टेबलों की भर्ती का शासनादेश मुख्यमंत्री ने जारी किया था, लेकिन अब भर्ती नहीं होने से कुंभ ड्यूटी के लिए प्रदेश से बाहर अन्य राज्यों से ही अतिरिक्त पुलिस सुरक्षा बल मंगाना पड़ेगा। तो दोस्तों अब जो भर्ती है आप मान सकते हो कि नहीं आने वाली है, आपको अब पुलिस भर्ती की तैयारी नहीं करनी है, अब लग जाओ आप दूसरी चीज़ की तैयारी में, क्योंकि उत्तराखंड सरकार ने हम बेरोजगार शिक्षित बेरोजगारों के साथ इस तरह का छल किया है दोस्तों। तो पिछली पुलिस कांस्टेबल भर्ती 2014 में आयोजित की गई थी। अब अहम सवाल उठता है कि इन छः वर्षों में क्या पुलिस कांस्टेबल में कोई पदोन्नति नहीं हुई है, साथ ही क्या कोई पुलिस कर्मचारी सेवानिवृत्त नहीं हुआ है, जो पुलिस जो कोई पुलिस कर्मचारी सेवा नहीं हुआ है, जो पुलिस महकमे में एक भी कांस्टेबल का पद रिक्त नहीं है। ऐसे में कुछ सवाल प्रदेश सरकार ने, जिनके जवाब प्रदेश का शिक्षित बेरोजगार मांग रहा है। तो दोस्तों हम बेरोजगार शिक्षित बेरोजगारों का आपसे उत्तराखंड सरकार से यह कहना है कि दोस्तों आप कह रहे हो कि छः वर्षों से कोई भी जो है रिक्तियाँ यहाँ पे नहीं हुए, तो दोस्तों छः वर्षों में किसी का टांग किसी को का पद खाली नहीं होना उत्तराखंड सरकार में एक पहलू लग रहा है अभी। तो कांग्रेस ने भी एक सवाल यहाँ पे मुद्दा बना दिया, इस चीज़ को देखते हैं इसको। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष प्रीतम सिंह ने मामले को लपकते हुए मुख्यमंत्री को घेरा। उन्होंने कहा कि सरकार की कथनी और करनी में अंतर है। तो इस तरह से दोस्तों सियासी मोड़ भी इस भर्ती ने ले लिया है। अब जानने क्या कब यह भर्ती आएगी और हम उत्तराखंड के युवा साथियों को कब यह उत्तराखंड पुलिस भर्ती नसीब होगी। यदि इसके रिगार्डिंग कोई न्यूज़ आती है तो हमारे चैनल के द्वारा आपको बताने का भरपूर प्रयास किया जाएगा दोस्तों। यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो इस तरह की न्यूज़ पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर, नीचे लाल बटन दिखकर आपको सब्सक्राइब कर लेना है, बगल में बेल आइकन ऑन जरूर करना है दोस्तों। और आपको एक काम ज़रूर करना है दोस्तों, आपको नीचे कमेंट में ज़रूर बताना है इसका क्या उत्तर है दोस्तों, इस भर्ती संबंधी आपकी जो भी राय है आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा दोस्तों। तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें इस वीडियो को ताकि हमारे उत्तराखंड के प्रत्येक युवाओं के पास यह वीडियो जा सके। बहुत बहुत धन्यवाद।